नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इक्यावन साल बाद महाशिवरात्रि 1 मार्च को बन रहा है दुर्लभ महासंयोग। इन सात राशियों की 100% लगेगी लॉटरी। दोस्तों, सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिख दें। दोस्तों, साल 2022 में महाशिवरात्रि 1 मार्च दिन मंगलवार को पड़ रही है और इस बार यह महाशिवरात्रि कई सारे दुर्लभ संयोग में पड़ रही है, जिसके कारण आपको बताना चाहेंगे कि इस बार की महाशिवरात्रि पर ऐसी कुल सात राशि वाले लोग हैं जिनकी अब किस्मत चमकने वाली है, इनकी लॉटरी लगने वाली है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव की आराधना के लिए खास माना जाता है। जितने भी जो श्रद्धालु भक्त हैं वो इस महापर्व के लिए साल भर से इंतजार करते हैं और इस बार यह साल 2022 में 1 मार्च दिन मंगलवार को पड़ रही है और साथ ही इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग में पड़ रही है। इस दिन भगवान भोलेनाथ को खुश रखने के लिए भक्त व्रत और पूजा आराधना करते हैं ताकि उनकी पूरी मनोकामना हो सके। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव का माता जगत जननी से पार्वती जी से विवाह हुआ था। दोस्तों, इस बार की जो शिवरात्रि है बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि इस बार इक्यावन सालों बाद ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग महाशिवरात्रि पर बन रहे हैं। साथ ही साथ कई सारे महादुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं कि इस बार की महाशिवरात्रि पर सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है। साथ ही कई सारे ग्रहों की राजयोग और धनयोग का भी निर्माण हो रहा है, जिसके कारण कुछ राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। आज हम आपको इस वीडियो में उन्हीं राशियों के बारे में विस्तार से बताएंगे, इसलिए वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। और आगे बढ़ने से पहले सच्चे दिल से महादेव को कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखेगा। कुछ खास शब्द दोस्तों, आखिर करूं क्या फिक्र की मौत के बाद जगह कहां मिलेगी, जहां होगी मेरे महादेव की महफिल, मेरी रूह वहां मिलेगी। इसी के साथ खुद को महादेव से जोड़ लो और बाकी सब भोलेनाथ पर छोड़ दो। हर हर महादेव, विश्वनाथ गंगे। दोस्तों, अगर आप महादेव को के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को अभी कभी लाइक जरूर कर दें और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दें अपने दोस्तों के बीच, ताकि सभी को वीडियो की जानकारी समय पर मिल जाए और महाशिवरात्रि के बारे में भी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, आइए चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि आखिर इस बार 1 मार्च को इस महाशिवरात्रि पर किन किन राशि वाले जातकों के भाग्य चमकने वाले हैं, किन किन राशि वालों पर महादेव की विशेष कृपा दृष्टि पड़ने वाली है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि महाशिवरात्रि का त्यौहार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष चतुर्दशी को मनाया जाएगा। बता दें कि इस बार यह महाशिवरात्रि का पावन पर्व 1 मार्च यानी कि मंगलवार को पड़ रहा है और दोस्तों यह कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग में पड़ रहा है। दोस्तों, बता दें कि यह 28 फरवरी की रात्रि तीन बजकर बयालीस मिनट से शुरू होकर 1 मार्च 2022 दिन मंगलवार को दोपहर 1 बजे तक यह शिव चतुर्दशी तिथि रहेगी, यानी कि महाशिवरात्रि की जो तिथि होती है वो रहेगी। दोस्तों, ये कई कई सारे शुभ योग में पड़ रही है। इस दिन कई सारे योग भी बन रहे हैं। सभी कार्यों के लिए, सभी कार्यों की सिद्धि को दिलाने वाला ये इस दिन योग बन रहे हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है। इस बार की महाशिवरात्रि पर कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने के कारण इस बार की महाशिवरात्रि बेहद ही खास और महत्वपूर्ण मानी जा रही है। इस साल शिवरात्रि की पूजा का संपूर्ण विधि विधान के साथ करने से आपकी सभी मनोकामनाएँ महादेव पूरी करेंगे। दोस्तों, ज्योतिष की माने तो इस बार की महाशिवरात्रि और इन सारे सहयोगों का फायदा इन सात राशि वाले जातकों को मिलने वाला है। तो दोस्तों, चलिए आखिर जान लेते हैं और बताते हैं कि आखिर ये भाग्यशाली राशियाँ कौन-कौन सी है जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं और जिनके ऊपर भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि बरसने वाली है। तो दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है दोस्तों वो है मेष राशि। बताना चाहेंगे कि इस राशि के लोग इस दौरान धन अर्जित करने के लिए नए अवसर इन्हें मिलने वाले हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं और नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो यह समय आपके लिए बेहद ही अच्छा और उत्तम रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहले नौकरी जो कर रहे हैं उन्हें पदोन्नत के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी और बड़ी कंपनी से ऑफर हो सकता है या फिर शिफ्ट हो, शिफ्ट करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा समय रहेगा। यह समय आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। बता दें कि इन राशि वाले जातकों के ऊपर महादेव की कृपा अब सबसे ज्यादा होने वाली है। बिजनेस व्यापार में लाभ होगा। बिजनेस व्यापार में तेजी से आप लाभ कमाएँगे और कई सारे उछाल देखने को मिलेंगे, तेजी देखने को मिलेगी बिजनेस व्यापार में। बता दें कि जो लोग नया बिजनेस खोलने की सोच रहे हैं, महादेव की कृपा से उनके बिजनेस व्यापार में तेजी आएगी और नए बिजनेस व्यापार का विस्तार करेंगे और इसमें कोई बड़े फैसले ले सकेंगे। ये समय महादेव की कृपा से आपको विशेष लाभ होने वाला है। इनकम आय में वृद्धि होगी और कानूनी विवाद अगर चल रहा था तो महादेव की कृपा से वो भी समाप्त होता नजर आएगा। बता दें कि अगली यानी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों, अब आपकी लॉटरी लगने की 100% संभावना है। महादेव की कृपा से विशेष तौर पर इस महाशिवरात्रि पर आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। कई सारे सुनहरे मौके मिलेंगे। जीवन में चल रही परेशानियां खत्म होंगी। अनेकों प्रकार के धन लाभ के योग बन रहे हैं। जीवन में परेशानियां अब आपकी महादेव स्वयं खत्म कर, खत्म करने वाले हैं। आने वाले जीवन में अब सुख ही सुख प्राप्त होगा। महादेव की कृपा से वैवाहिक जीवन में सुख प्राप्त होगा। चल रहे घर में वाद विवाद भी अब खत्म होंगे। वैवाहिक जीवन में खुशियां प्राप्त होंगी तो वहीं प्रेम जीवन में भी अब वाद विवाद खत्म होंगे। एक दूसरे के करीब आएँगे और नजदीकियां बढ़ेंगी। प्रेम जीवन को वैवाहिक जीवन में बदलने में कामयाबी हासिल करेंगे। विदेश जाने की योजनाएँ बना सकते हैं। विदेश जाकर अच्छी खासी पढ़ाई लिखाई और बेहतर से बेहतर परिणाम या फिर कोई एग्जाम देने हैं तो उसमें सफलता प्राप्त होगी। अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है वो है कन्या राशि कन्या राशि के जात को बता दें कि इस बार एक मार्च के दिन पड़ रहे महाशिवरात्रि पर विशेष लाभ होने वाला है। कई प्रकार के दुर्लभ शुभ संयोग भी बन रहे जिसका फ़ायदा आपको मिलने वाला है। महादेव की कृपा से अब आपकी सौ प्रतिशत लॉटरी लगने वाली है। इनकम आय में वृद्धि होगी और ज़मीन प्रॉपर्टी से जुड़े मामले आपके सॉल्व होंगे। कई प्रकार के चल रहे अब कानूनी दाव पेच भी खत्म होंगे और आपको नौकरी के साथ साथ बिज़नेस व्यापार में लाभ होगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साथ ही बैंकिंग के क्षेत्र से आपको लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। कई प्रकार की समस्याएँ अब आपकी खत्म होंगी। महादेव की कृपा से इनकम आय में वृद्धि होगी, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ बरसेंगी, संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है तुला राशि। तुला राशि के जात को बता दें कि इस बार की महाशिवरात्रि पर अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। महादेव की कृपा से आपको अनेकों प्रकार से धन लाभ के योग बन रहे हैं। जीवन में चल रही परेशानियाँ अब महादेव आपकी खत्म करने वाले हैं। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। नए नए कार्यों की शुरुआत करेंगे, रुके हुए तमाम कार्यों को पुनः आप प्रयास करके सफलता प्राप्त करेंगे। साथ ही इसमें दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, पुराने मित्रों के सहयोग से आपको धन लाभ की प्राप्ति होगी। अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है मकर राशि। मकर राशि के जातकों, इस बार की महाशिवरात्रि पर अब आपकी लॉटरी लगने वाली है, किस्मत चमकने वाली है। महादेव की कृपा से आपको धन का बहुत बड़ा लाभ होने वाला है। धन से जुड़े मामले आपके सॉल्व होंगे। जीवन में चल रही परेशानियाँ अब महादेव स्वयं आपकी दूर करने वाले हैं। जीवन की जो परेशानियाँ थी, घर विवाद थे या फिर कोई जमीनी प्रॉपर्टी का विवाद था या फिर बिज़नेस व्यापार और आपके करियर में कोई विवाद था, वो महादेव की कृपा से अब आपका खत्म होने वाला है। दोस्तों, अनेक प्रकार के धन लाभ होते नज़र आएँगे। अगली यानी जो छठवीं जो राशि आती है दोस्तों, बता दे वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के जातकों, अब आपकी लॉटरी के साथ साथ बेहतर से बेहतर सफलता प्राप्त होगी। नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग बनेंगे। बड़े अधिकारियों के साथ संबंध बेहतर रहेंगे और जो भी कार्य, जो भी निर्णय लेंगे, सफलता आपको शत प्रतिशत मिलती नज़र आएगी। आपके द्वारा लिया गया निर्णय बहुत ही बेहतर साबित होगा। जिस भी कार्य क्षेत्र में हाथ डालेंगे, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। आपके द्वारा लिया गया निर्णय बहुत ही बेहतर साबित होगा। जिस कार्य के लिए आप, यानी जिस कार्य में हाथ डालेंगे, महादेव की कृपा से आपको सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों दोस्तों इस बार एक मार्च को महाशिवरात्रि पर अनेक प्रकार के धन लाभ हो, होने के योग बन रहे हैं। धन से जुड़े मामले आपके सॉल्व होंगे। अब अंतिम और जो सातवीं जो राशि है जिसकी सौ प्रतिशत लॉटरी लगने वाली है दोस्तों वो है यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। रूठी किस्मत महादेव की कृपा से चमक जाएगी। अब आपको कई वर्षों के बाद ऐसा दुर्लभ संयोग बन रहा है जिसका सीधा सीधा लाभ आपको मिलने वाला है। अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। ज़मीन प्रॉपर्टी के मामले में आप सफलता प्राप्त करेंगे। साथ ही इनकम आय में वृद्धि होगी। साथ ही आपको आकस्मिक रूप से धन का लाभ होता नज़र आएगा। महादेव की कृपा से धन से जुड़ा मामला आपका सॉल्व होगा। अनचाहे जगहों से धन लाभ होंगे और अनचाहे यानी जो अनसुलझे मुद्दे थे वो भी सुलझते नज़र आएँगे। महादेव की कृपा से इन सात राशि वाले जातकों की किस्मत चमकने वाली है, लॉटरी लगने वाली है। अब ये दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। महादेव की कृपा से अब ये अपने भाग्य को खुद यानी कि चमका सकेंगे। महादेव की कृपा से अब इन्हें घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। बड़े भाई बहनों को सहयोग और माता पिता के स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिलेगा। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, इन्हें शत प्रतिशत उसमें सफलता प्राप्त होती नजर आएगी। अब इनके जीवन में कोई भी कमी नहीं रहेगी। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा, प्रेम से लिखेगा हर हर महादेव। साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।